स्लाम अलेकुम लाजरें साथ आमों की हिफाज़त के लिए छे कुटों और चार बोडी गाड़ से 24 घंटे सेक्यूरिटी तफसिलात के मताबिक रियासेत मद्या परदेश के जबलापूर के एक आम के बाग में दो आम के ज़ाड हैं जिन पर साथ आम है जो जापान के मियाएके के आम की नसल है जिसकी कीमत किलो दो लाग सत्तर हजार रुपिय है जबके इन आमों की खरीदी के लिए अडवांस बुकिंग भी दी गई है मदिया परदेश के जबलापूर के रहने वाला परिहरी के बाग में ये आम के ज़ाड मौजूद है ये शख्स चन्नाई जा रहा था ट्रेन में मुलाखाद हुई एक शख्स ने इसको ये पौदा दिया उस वक्त परिहरी को इस पौदे वो इसके आम की खीमत के बारे में वाकिफित नहीं थी बाद में इस आमों के बारे में मालुमात हासिल होने के बाद आमों की हिफाज़त के लिए छे कुतों और चार बाडी गार्ड्स को तैयनात किया गया है यह चार एकड़ का हाईबिर मेंगो का प्लांट है उन्हों नहीं और यहाँ अपर लगवा फोटेन वराइटीस के मेंगो जो की इंडियन है और सिक्स वराइटीस जो की बाहर की है वो मेंगो जहां लगे हुए इसके लावा अन्य बही वगरा भी हैं कुछ बच्चे यह हमारे बच्चे ही हैं साब और यह वो बच्चे हैं जिन्हों ने अपने पिता को नाम दिलवाया है मेरी पहचान इनी से है और इश्वर का बहुत बड़ा शुक्र गजार हूं कि इन बच्चों की सेवा के लिए मुझे दिया और इश्वर ने इनको माद्यम बना के जो भी आज मेरी पहचान नाम इश्वर ने मुझे दी है इन बच्चों के कारणी है 2013 से स्टार्ट किया था हम लोग ने इन बच्चों का रूपन करना और आज लगबग आठ साल का समय व्यतित हो गया पता ही नहीं चला कभ यह आठ साल बीद गए तो हर साल लगबग कोई नए बच्चे हमारे यहां पर आते हैं और उनका रूपन किया जाता है तो निरंतर यह व्रदी लेता जा रहा है एक्चुली जैपनी ज़राइटी जिसको आप कह रहे हैं वो मेरे को जहां से प्राप्त हुए थे बच्चे उससे मैं कहा गया था यह वर्ल के मोस्ट एक्सपेंसिव मैंगो यह जैपनीज वराइटी है यह बाहर की उससे मैं मुझे गयात नहीं थ इसका नाम भी बताया गया उसकी पिक्स वगरा गूगल पर नेट पर काफी आजकल चुकी दुनिया काफी सीमित हो गई है नेट की माद्य हम से तो वो सारी जानकरियों का प्रदयान मुझे किया गया दिखाया गया अगर आप हमारा ये वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर ना ना बोलें और बिल रेकां दबाएं और अगर आप हमारा ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेच को लाइक करें और फालो करें